मुझे लगा कि शायद ग्रामर पे कमांड बनाने के बाद में मैं बहुत अच्छा English बोलना सीख जाऊँगा। तो ग्रामर पे कमांड बनाना खुद से ही शुरू किया, खुद से ही कुछ बुक्स उठाई और उन बुक्स को रीड करना स्टार्ट। ग्रामर तो अच्छी हो गई, लेकिन शायद मैं कम्युनिकेशन में अभी भी वही था। तो ग्रामर आना एक अलग चीज़ है, ग्रामर आपको आ गई, लेकिन मुझे ये फ़ील हो चुका था कि यार ग्रामर आना ही English नहीं होता है। क्या आप भी चाह रहे हैं एक अच्छी एमएनसी में जॉब करना? क्या आपको लगता है कि English एक बाधा बनती है कि अच्छी पोजीशन में पहुँचने के लिए, एक गवर्नमेंट एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए या फिर एक अपना अच्छा बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए? मैं Himanshu Dagar, एक मोटिवेशनल स्पीकर, एक एडुकेटर और एक बिज़नेस डेवलपमेंट स्पेशलिस्ट आज आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपनी कम्युनिकेशन को बेटर कर सकते हैं, कैसे आप अपनी English को सुधार सकते हैं और कैसे आप एक अपना करियर को बहुत स्मूथली रन कर सकते हैं। सो, शुरुआत करूँगा अपनी स्टोरी के साथ में, जहाँ पर मैंने शुरू किया था। एक गाँव से मैं आता हूँ, राजस्थान के भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में एक गाँव पड़ता है हरदीजर, वहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। मेरी जो स्कूलिंग रही है, कुछ पार्ट मेरा एक बहुत ही नॉर्मल और भी बहुत ही जिसको कहेंगे मिडिल क्लास फैमिली से मैं आता हूँ, तो डेफिनेटली एक बहुत ही नॉर्मल English मीडियम स्कूल से हुआ, बट वहाँ पर English का इतना ज़्यादा रोल नहीं था। वो कहने के लिए तो एक English मीडियम स्कूल था, बट वहाँ पर English में इतना ज़्यादा ना ही कम्युनिकेशन होता था, ना ही English के लिए इतना ज़्यादा बच्चों को मोटिवेट किया जाता। उसके बाद में स्कूलिंग होते होते मैंने गवर्नमेंट स्कूल से भी अपनी पढ़ाई की, जहाँ पर मुझे लगा कि शायद मेरी English इतनी इम्प्रूव नहीं हो पा रही। तो डेफिनेटली English एक बाधा बनती है आगे की करियर के लिए, लेकिन जब हम स्कूल में होते हैं तो शायद हमें इसका एहसास नहीं हो पाता। स्कूल में होने के साथ-साथ जब पता चलता है कि यार English में हमारे मार्क्स कम आ रहे हैं, लेकिन उसके बाद में भी हम English पे काम नहीं कर पाते। तो ऐसा ही मेरे साथ में हुआ। मैं एक मिडिल क्लास और एक एवरेज स्टूडेंट रहा, बहुत ज़्यादा नंबर्स मेरे नहीं आते थे, लेकिन हाँ, मैं भी चाहता था एक अच्छी पोजीशन करना, एक अच्छे पैकेज पे जॉब करना या फिर एक गवर्नमेंट जॉब एग्जाम के लिए तैयारी करके उसको क्रैक करना। स्कूलिंग में प्रॉब्लम English बनी, बाधा English बनी, क्योंकि कहते हैं कि जब हम स्कूल में होते हैं तो हम कोई भी चीज़ सीखते हैं, अगर हम साइंस सीख रहे हैं या फिर एसएसटी हम सीख रहे हैं, तो वहाँ पर भी हमें क्वेश्चंस के आंसर्स को फ्रेम करना पड़ता है, जिसमें भी हमें English को बहुत इंपॉर्टेंस हमें मिलती है और जहाँ पर हमें लगता है कि हाँ, वो पार्ट हमारा अगर स्ट्रांग होगा तो हम कोई भी आंसर को बहुत ईजिली फ्रेम कर पाएंगे। और स्कूलिंग के स्टूडेंट्स के लिए मेन जो प्रॉब्लम रहती है वो यही रहता है, क्योंकि उनकी ग्रामर इतनी स्ट्रांग नहीं होती। ऐसा ही मुझे एहसास हुआ था, मुझे लगा कि शायद ग्रामर पे कमांड बनाने के बाद में मैं बहुत अच्छा English बोलना सीख जाऊंगा, बहुत अच्छे से कम्युनिकेट लोगों से कर पाऊंगा और English वाला पार्ट को मैं स्ट्रॉन्ग कर सकता हूँ। तो ग्रामर पे कमांड बनाना खुद से ही शुरू किया, खुद से ही कुछ बुक्स उठाई और उन बुक्स को रीड करना स्टार्ट।
ग्रामर तो अच्छी हो गई, लेकिन ग्रामर के साथ-साथ मुझे एक एहसास हुआ कि ग्रामर को स्ट्रॉन्ग करते-करते मैं 12th में 95 स्कोर तो कर लिया, लेकिन शायद मैं कम्युनिकेशन में अभी भी वही था। शायद ग्रामर एक पार्ट के लिए मुझे सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स दिला गई, लेकिन शायद अभी भी मैं शाय था, शायद अभी भी मैं कॉन्फिडेंटली कम्युनिकेट नहीं करने के लायक बन पाया। तो इसका एहसास मुझे हुआ जब मैं 12th के एग्ज़ाम क्लियर किया और मेरा रिज़ल्ट आया। रिज़ल्ट में 95 स्कोर करने के बाद में मुझे लगा मैं English में बहुत अच्छा हो गया हूँ। मैंने 95 बोर्ड में फोड़ दिया है, मतलब मैं बहुत अच्छा कम्युनिकेटर हूँ, बहुत अच्छा स्पीकर। बट उसके बाद में जब मुझे पता चला कि 95 स्कोर करने के बाद में भी शायद मैं उस कॉन्फिडेंट के साथ में English नहीं बोल पा रहा हूँ, तो मुझे एहसास हुआ शायद मैंने कुछ मिस कर दिया। स्कूल के बाद में जब हम कॉलेज में आते हैं या फिर जब हमने कॉलेज में सपने देखते हैं, कॉलेज में जाएँगे, हम 3 साल का ग्रेजुएशन करेंगे। अगर मैं इंजीनियरिंग कर रहा हूँ तो 4 साल की इंजीनियरिंग करूँगा, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें अलग होंगी, मुझे अच्छा पैकेज मिलेगा, अच्छी-अच्छी एमएनसीज़ आएँगी, अच्छी जॉब लगेगी, लाखों के पैकेजेस मिलेंगे। लेकिन मुझे ये एहसास होने लगा कि अगर मैं अच्छा कम्युनिकेटर नहीं हूँ, अगर मैं अच्छे से अपनी बात कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा हूँ, लोगों को नहीं समझा पा रहा हूँ, तो शायद मैं एक अच्छा पैकेज पे जॉब नहीं कर पाऊँगा और अच्छे से लोगों से बात नहीं अपने सामने उनके सामने रख पाऊँगा। इंजीनियरिंग की शुरुआत में मुझे एहसास होने लगा कि मेरी English इतनी स्ट्रांग नहीं है क्योंकि कुछ बच्चे वहाँ पर अच्छे से English में कम्युनिकेट कर पा रहे थे और शायद मैं नहीं था उनमें से जो बहुत कॉन्फिडेंटली English में कम्युनिकेट कर पा रहा। सो कॉलेज में क्या होता है ना कि कॉलेज में हमें लगता है कि हम सब कुछ परफेक्ट बन के आए हैं, शायद स्कूल से निकलने के बाद में सब कुछ मेरे अकॉर्डिंग होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जब कॉलेज की लाइफ में जाते हैं तो पता चलता है कि यार मेरे से अच्छा सामने वाला पर्सन कम्युनिकेट कर पा रहा है, English में बात कर पा रहा है। और ये रियलाइज़ होना तब स्टार्ट होता है जब कॉलेज में फेस्ट होते हैं, कॉलेज में इवेंट्स होते हैं। उन इवेंट्स में आपको लगता है कि यार मैं पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे शायद मैं अच्छे से अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाऊँ। तो मुझे ये रियलाइज़ होने लगा और मैंने फिर सोचा कि मुझे बहुत अच्छे से अब English बोलना सीखना है। मुझे English पे कमांड बोल करना आना चाहिए जैसे सबको आ रहा है। इसके बाद में कॉलेज मैंने जो अपने English इंप्रूवमेंट की स्टार्टिंग करी, मुझे लगता है अगर वो मैं आपके साथ अभी शेयर करूँगा तो वो आपको बहुत अच्छे से हेल्प करने वाले हैं। मैंने कॉलेज में अगर आप देखिए वर्किंग प्रोफेशनल अगर आप हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप बहुत अच्छे से जब आप कॉलेज अगर आपका किसी तरीके से प्लेसमेंट हो जाता है किसी कंपनी में है, लेकिन वहाँ पर भी क्या होता है ना कि हम अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते, कई बार होता है और ये चीज़ हमारे अप्रेज़ल में या फिर अगर हमें प्रमोशन चाहिए तो उसमें कहीं न कहीं बाधा बनती है। सेम क्या होता है कॉलेज में, कॉलेज में अगर हमारी English ठीक-ठाक है तो ठीक-ठाक कंपनी मिल जाएगी, छोटा-मोटा पैकेज हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर अच्छी English है, अच्छे से हम एक्सप्रेस कर पा रहे हैं कि मैं क्या हूँ, मैं आपकी कंपनी के लिए क्या ऐड ऑन कर सकता हूँ, मेरे को लेने से आपको क्या फ़ायदा होगा और इतना पैसा देने से मैं आपकी कंपनी में क्या कर सकता हूँ, मैं क्या ऐसा चेंजेस मैं आपकी में ला सकता हूँ।
तो ये चीज़ का रियलाइज़ेशन जब हमें होता है ना, तो वहाँ पर क्या होता है अगर अच्छे से कम्युनिकेट हम कर पा रहे हैं, तो हम बहुत अच्छे से अपने आप को इम्प्रूव करते-करते अपना पैकेज भी बढ़ा पाते हैं और अपनी इम्प्रूवमेंट भी कर पाते हैं। तो ये चीज़ मुझे रियलाइज़ हो गई थी अपनी इंजीनियरिंग में। उसमें रियलाइज़ होने के बाद में क्या हुआ, मैंने एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में सेट करा कि मुझे English को कम्युनिकेट करना है, English को अच्छे से अच्छा करना है तो मुझे कम्युनिकेट करना स्टार्ट करना पड़ेगा। मैंने कॉलेज के इवेंट्स में पार्टिसिपेट करना स्टार्ट मेरे कॉलेज में एक एनएसएस की यूनिट हुआ करती थी। एनएसएस का मैं वॉलंटियर बना। वहाँ पे एक्टिविटीज़ होती थी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बहुत सारी चीज़ें होती थी जहाँ पर हमें रिप्रेजेंट करना था। तो स्टेज फियर और कम्युनिकेशन, मतलब मुझे क्या लगता है पर्सनली कि अगर आपने बोलना सीख लिया, अगर आप 10 लोगों के सामने बोल पा रहे हैं, तो आप बहुत अच्छे से कम्युनिकेट कर पाएँगे, आप बहुत अच्छे से उसको इम्प्रोवाइज़ कर पाएँगे और उसके लिए आपको किसी भी लैंग्वेज में परफेक्ट होना ज़रूरी है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उस लैंग्वेज में परफेक्ट हो। शुरुआत मैंने करी English से, क्योंकि मैं बहुत अच्छे से English नहीं बोल पाता। English से बोलना स्टार्ट किया और फिर हम English पे आए। तो धीरे-धीरे जब मैं एक्टिविटी मैंने एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना स्टार्ट किया तो मुझे भी ऐसा लगता था आप सभी की तरह के सब मुझ पे हंसेंगे, सब बोलेंगे या या फिर कॉलेज में होता है मज़ाक बनाते हैं यार कैंटीन में बैठ के मज़ाक उड़ाएँगे, यार English नहीं बोलनी आती, ये कम ये वहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहा है, ये वहाँ पर स्टेज पे मतलब रिप्रेजेंट कर रहा है चीज़ों को, ये वहाँ पर मतलब हर तरह की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना वहाँ पर मैंने स्टार्ट। धीरे-धीरे जब हम कॉलेज की लाइफ में एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं, दो फ़ायदे होते हैं। एक तो आपका confidence बिल्डअप होता है, आपको स्टेज फ़ियर आपका कम हो जाता है और अगर आप English से English में आ रहे हैं तो आपको ये confidence होता है कि यार ठीक है, आज मेरी मैं हिंदी और English मिक्स करके बात कर रहा हूँ, बट धीरे-धीरे आपका confidence लेवल इतना ज़्यादा अच्छा हो जाता है कि आप उसको English की तरफ ले जाते हैं। तो ग्रामर आना एक अलग चीज़ है, ग्रामर आपको आ गई, लेकिन मुझे ये फ़ील हो चुका था कि यार ग्रामर आना ही English नहीं होता है। तो जब मैंने उसकी practice स्टार्ट करी, जब मैंने बोलना स्टार्ट किया, तब मुझे रियलाइज़ होने लगा कि हाँ, जब मैंने confidence आया, धीरे-धीरे confidence आता है जब आप बोलना स्टार्ट करते हैं, तो धीरे-धीरे कॉलेज लाइफ में वो confidence मेरा बढ़ता गया और जब हम कॉलेज के लास्ट ईयर में आए तो कंपनी का आना वहाँ पर स्टार्ट। कंपनीज़ का प्लेसमेंट हुआ, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ कहीं पे भी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा सोच रहा था कि English की वजह से ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा। लेकिन जब 2-3 कंपनीज़ के बाद में रिजेक्शन वहाँ पर मिला, तो फिर एक कंपनी ऐसी आई जहाँ पर मेरा मेरा सिलेक्शन तो हुआ लेकिन पैकेज उतना ज़्यादा सही नहीं। बाकी चीज़ों के बजाय English कम्युनिकेशन इतना इम्पोर्टेंस रखती है, ये रियलाइज़ मुझे फोर्थ ईयर में ऐसा हो गया कि यार शायद ये चीज़ मैंने कहीं न कहीं मिस कर दी, लेकिन 4 सालों में मैंने English को इतना इम्प्रूव तो कर लिया था कि मैं किसी कंपनी में प्लेस हो चुका था।
आज भी मैं जिस कंपनी में हूँ, मैं एक बिज़नेस डेवलपमेंट के और ग्रोथ रेवेन्यू ग्रोथ पे मैं काम करता हूँ और वहाँ पर मेरे अंडर में 50 से ज़्यादा टीम मेंबर्स हैं, जिसमें हम सारा चीज़ों को प्लान करते हैं, रेवेन्यू ग्रोथ पे बात करते हैं, बिज़नेस पे बात करते हैं। वहाँ पर मेरी टीम में खुद हमारी टीम मीटिंग में कुछ ऐसे एम्प्लॉइज़ भी हैं, जो English ना आने की वजह से वो अच्छे से नहीं बोल पाते हैं या फिर अपनी बात नहीं रख पाते हैं। उनको धीरे-धीरे ये चीज़ पता चलती है। मैंने मैंने इवन उनको बताया है कि वो English में बोलना स्टार्ट करें। अब वो धीरे-धीरे English में बोलना स्टार्ट कर रहे हैं, English में बोलना स्टार्ट कर रहे हैं और इसके इसके थ्रू वो English में आ रहे हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, अगर मुझे English नहीं आती है, तो हम ज़्यादातर हम ये गलती करते हैं कि हम केवल ग्रामर के पीछे भागते हैं और ग्रामर अगर हम सीख लेते हैं, तो हमें लगता है English आ गई। लेकिन जब तक हम प्रैक्टिस उसकी नहीं करेंगे, तब तक हम उसमें बहुत अच्छे से नहीं हो पाएँगे और अच्छे से हम कम्युनिकेट भी नहीं कर पाएँगे। तो इस चीज़ का एहसास कहीं न कहीं मुझे भी हुआ और एक अच्छी एमएनसी में जॉब लेने के लिए मुझे ये पता चल चुका था कि भई अच्छी English आना ज़रूरी है। मैंने 3 से 4 कंपनी स्विच करा और अच्छे-अच्छे पैकेज पे मैंने स्विच करा। आज भी मेरी सैलरी लाखों में है, ला लैक्स में मेरी सैलरीज़ है और मैं मंथली मैं लैक्स में लेता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं सामने वाले के पर्सन का परसेप्शन मैं समझ पाता हूँ कि वो क्या चाहता है। English एक ऐसा, देखिए लैंग्वेज को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आज आपसे बोलूँ कि आपको हिंदी में मुझे कुछ समझाना है, आपकी हिंदी अच्छी है, तो शायद आप मुझे अपने बारे में बता देंगे। मैं आपके बारे में समझ जाऊँगा एज़ अ पर्सन आप कैसे हैं। लेकिन अगर आपको एक अच्छी एमएनसी में जॉब करना है, आप किसी का बिज़नेस बनाना चाहते हैं, तो आपको एन नंबर ऑफ मेंबर से या एन नंबर ऑफ पर्सन से आपको कम्युनिकेट करना पड़ेगा। वहाँ पर वो आपकी हिंदी लैंग्वेज को समझे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक English एक ऐसी कॉमन लैंग्वेज है जहाँ पर आप उसको समझा सकते हैं और उसकी English को आप उसके बारे में समझ सकते हो। आज भी क्या होता है ना, 3 तरीके की चीज़ें होती हैं। अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको ग्रामर आना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है? वो भी एक English का पार्ट है, वो भी English है जो आपको आनी चाहिए। अगर आप एक गवर्नमेंट एग्जाम एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आप अगर एक ऑफिसर लेवल की जॉब जाना लेना चाहते हैं, जैसे आप अगर सीजीएल का जॉब लेना चाहते हैं, ऑफिसर का लेना चाहते हैं, तो एज अ ऑफिसर आपको English आनी चाहिए, because in future you have to communicate in English. आपको वहाँ पर English बोलना पड़ेगा। आप अगर किसी ऑफिसर से बात करेंगे, अगर आप एसीपी से, डीसीपी से बात करेंगे, तो आपको उस हायरार्की से कम्युनिकेट करने के लिए you have to use English language. तो एक तो वो हो गया इंपॉर्टेंट कि आपको ग्रामर आनी चाहिए उस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, लेकिन आपको English स्पोकन English आनी चाहिए आपको आगे उसको सर्वाइवल के लिए और आगे कम्युनिकेट करने के लिए। दूसरा, अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब नहीं, आप एक बिजनेस में जाना चाहते हैं, अपने छोटे से बिजनेस से भी स्टार्ट किया और अगर आप उसको स्केल करते हैं, तो भी आपको स्पोकन English पे काम करना आज से ही स्टार्ट करना पड़ेगा, बिकॉज़ एक दिन में या एक महीने में या एक साल में आप English नहीं सीख सकते हो, ये बात आप नोट कर।
लेकिन आप ऐसा भी नहीं है कि अगर आप आज से ही स्टार्ट ना करें, आप English को बिल्कुल इग्नोर कर दें तो आप English सीख जाओ। आपको कमांड आज से ही शुरू करनी पड़ेगी और उसका रिजल्ट आपको शायद 5 साल बाद, 6 साल बाद, लेकिन रिजल्ट आपको बहुत अच्छा होगा और उस रिजल्ट से आपको लगा होगा कि हाँ, मैंने कुछ अपने अंदर कुछ चेंजेस किया। तो दूसरा हो गया बिजनेस। तीसरा पार्ट हो गया कि अगर आप एक प्राइवेट जॉब चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं अच्छी एमएनसी में जॉब करूं, मुझे अच्छा पैकेज हो, अच्छी सैलरी हो, मेरा मेरा जॉब अच्छे से चलता है। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप English में आज से ही, अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हो तो सिंपल से एक कॉन्सेप्ट सीख लो। कोई भी फेस्ट है, कोई भी कल्चरल इवेंट हो रहा है, कैसा भी इवेंट हो रहा है, वो जो पोडियम होता है स्टेज पे, वो लेना स्टार्ट कर दो। आप वो पोडियम लेना स्टार्ट कर दो कि मैं उस इवेंट को ऑर्गेनाइज करूंगा, मैं उस इवेंट पे काम करूंगा। English में नहीं कर पाओगे ना, कोई बात नहीं, English में कर पाओगे, स्टार्टिंग English से करते हैं ना, English तो अपने आप आ जाएगी। English से अगर आपने स्टार्ट करी है ना तो English अपने आप आपको आ जाएगी। तो कॉलेज स्टूडेंट अगर आप इनमें से किसी भी फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप उन इवेंट्स में जाना स्टार्ट करिए और वहां पर बोलना स्टार्ट करिए। दोस्तों से नहीं बोल पा रहे हो ना, आप स्टेज पे स्टेज फियर को खत्म करिए, वहां पर बोलना स्टार्ट। अगर ये भी चीज अगर आपके दिमाग में नहीं है कि भाई ऐसा मैं नहीं कर सकता ना, तो एक काम करिए, घर में बोलना स्टार्ट करिए। छोटे भाई बहन होंगे ना, बड़े भाई बहन होंगे ना, हंसेंगे ना, हंसी मजाक करते हो ना उनके साथ में, कोई बात नहीं, English से शुरुआत करते हैं ना, कुछ आप उस पे हंसना, कुछ वो उस पे हंसेगा, लेकिन उस हंसी हंसी में ना आपके अंदर का confidence बढ़ जाएगा English को लेकर। इस तरीके से आप अपनी English को बेटर कर सकते हैं। तो ये थी मेरी कहानी जिसमें मैंने आपको बताया कि कहाँ कहाँ प्रॉब्लम मैंने फेस किया और कैसे कैसे मैं इम्प्रूवमेंट किया और बढ़ता गया और कैसे मैं एक आज एक अच्छी रेपुटेड कंपनी में मैं अच्छा अर्निंग कर रहा हूँ। तो अर्निंग के लिए, अपने सेल्फ डेवलपमेंट के लिए भी English बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये कुछ टिप्स थी जो मैंने जो मैंने आजमाई थी, वो मैंने आपको बताई। देखिए टिप्स कुछ भी हो सकता है, लेकिन जब तक आप उसको खुद से रियलाइज नहीं करोगे ना, हो सकता है कि मैंने जो बताया इसको आप इम्प्रोवाइज करके आप कुछ अच्छा भी बना सकते हो, या फिर अगर आप इसको आप फॉलो करते हो तो आपके दिमाग में कुछ अच्छा आइडियाज आएगा कि चलो ऐसा करके देखते हैं। जैसे एक गेम होता है जिसमें डम शराज वगैरह हम खेलते हैं, हिंदी में खेलते हैं ना, English में खेलना स्टार्ट, ठीक है। तो कुछ कुछ गेम्स ऐसे होते हैं तो वो इम्प्रोवाइज आप अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हो। तो टिप्स ना, कभी भी आप जितना दूसरों का सुनोगे, आपने मेरा टिप्स सुना, ठीक है, अगर आप उसको फॉलो कर सकते हैं वेल एंड गुड, अगर आप फॉलो नहीं कर सकते हो ना, अपने टिप्स बनाओ। तो उस पर आपको इन चीज़ों पे, इन छोटी छोटी एक्टिविटीज़ पे कुछ भी हो सकती है, ये टिप्स हो सकती है, ये कुछ एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जो बहुत अच्छे इम्प्रोवाइजेस से किया जा सकता है और एक कम्युनिकेशन स्किल्स को बहुत अच्छे से कराया जा सकता है। तो थैंक यू सो मच, और मैं बिलीव करता हूँ कि आप भी अपनी English को बहुत अच्छे से इम्प्रूव करेंगे, और अगर आपकी English अच्छी है, इम्प्रूव्ड है, तो आप उसको बहुत ज़्यादा अच्छे एडवांस लेवल पर।
पता नहीं मेरे साथ क्या हो रहा है, इतना पोटेंशियल है, इतना टैलेंट है, हार्ड वर्किंग भी हूँ, लेकिन अपने करियर में ग्रोथ ही नहीं देख पा रही। और बात करें टेक्निकल स्किल्स की तो उसमें तो मैं माहिर हूँ, मेरे को टेक्निकल स्किल्स पूरे आते हैं, लेकिन एक चीज़ जो मुझे लगती है कि एक रीज़न जिसकी वजह से मैं अपने करियर में आगे नहीं बढ़ पा रही हूँ, वो शायद English है, क्योंकि मैं English में थोड़ी ढीली हूँ। ये जो मैं अभी अपने आप से बात कर रही थी, क्या आप भी अपने आप से ऐसी ही बात करते हैं? आपको पता है हम में से बहुत सारे लोग ये फेस करते हैं, टेक्निकल स्किल्स में अच्छे होते हैं लेकिन English अच्छी नहीं होती, जिसकी वजह से करियर में ग्रोथ नहीं देख पाते। और रीज़न माहौल। ऐसा नहीं है कि हम English सीखना नहीं चाहते, हमें वो माहौल नहीं मिल पाता। पर अब हमें कोई नहीं रोक सकता हमारे करियर में आगे बढ़ने के लिए। josh talks लेके आया है एक नया channel, josh talks spoken English. यहाँ पे हम हमारे ही जैसे लोगों की कहानी सुनेंगे जिन्होंने कभी English से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम फेस की थी, उसको हराया, उसको ओवरकम किया और अपने लाइफ में सक्सेसफुल हुए। और आपको पता है josh talks का एक ऐप भी है, josh skills app, जिसमें भारत का सबसे सस्ता spoken English कोर्स मिलता है। यहाँ पे आप daily grammar, vocabulary, video lectures, quiz के साथ साथ अपने ही जैसे लाखों स्टूडेंट्स के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो अब लिटरली English सीखने का माहौल हमारी जेब में है। तो आज ही ठान लीजिए, आज ही प्रॉमिस कीजिए खुद को कि आप अपनी लाइफ को बदलेंगे जोश के साथ।